हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो आज की इस क्लास में डिस्कस करेंगे Rajasthan Board परीक्षा 2023 के लिए 25 मार्च को होने वाले सामाजिक विज्ञान के पेपर की। यहाँ पर हम जिस पेपर के डिस्कस कर रहे हैं उनमें से कई सारे प्रश्न आपको अपने 25 मार्च को होने वाली बोर्ड परीक्षा के पेपर में इनमें से कई सारे प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें और यहाँ पर हम जितने भी प्रश्न बता रहे हैं उन सभी को आपको बहुत अच्छे से तैयार करने हैं। साथ ही साथ मैं पूरा सॉल्व भी कराऊँगा ताकि आपको कहीं और देखने की जरूरत नहीं पड़े। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। देखें खंड ए के अंदर टोटल 12 अबसद वाले प्रश्न दिए गए हैं। पहला प्रश्न आपके सामने दिया गया है वो है, दक्षिण अफ्रीका से लौटने के बाद गांधी जी ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर सत्याग्रह संबंधी आंदोलन किया था? दक्षिण अफ्रीका से लौटने के बाद गांधी जी ने सबसे पहले कौन से स्थान पर सत्याग्रह आंदोलन किया था वो आपको बताना है। तो दक्षिण अफ्रीका से लौटने के बाद गांधी जी ने चंपारण बिहार में भी किया था, खेड़ा गुजरात में भी किया था और अहमदाबाद गुजरात में भी किया था। तो इसका सही जवाब होगा उपयुक्त सभी। इन तीनों ही स्थानों पर गांधी जी के द्वारा सत्याग्रह आंदोलन किया गया था। तो इसका सही जवाब है उपरोक्त सभी। आगे बढ़ते हैं। 1820 के दशक में किस देश को बड़ी मात्रा में अफीम का निर्यात किया जाता था? तो 1820 के दशक में चीन को बहुत ही बड़ी मात्रा में अफीम का निर्यात किया जाता था। आगे बढ़ते हैं। इंग्लैंड में किस नई प्रौद्योगिकी की शुरुआत से महिलाएँ चिढ़ती थी? तो इंग्लैंड में स्निपिंग जेनी नामक मशीन की आविष्कार की वजह से जो महिलाएँ थी वो क्या होती थी? चिढ़ती थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 4, संवाद कौमुदी का प्रकाशन किसने किया? संवाद कौमुदी का प्रकाशन किसने किया था? तो वो किया था राजा राम मोहन राय ने। किसने किया था? राजा राम मोहन राय के द्वारा संवाद कौमुदी पुस्तक का प्रकाशन किया गया था। अगला क्वेश्चन नंबर 5, निम्नलिखित में से कौन सा उत्पादन का घटक है? तो पूंजी भी है, श्रम भी है, भूमि भी है, उपरोक्त सभी, ये सभी ही उत्पादन के घटक हैं। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका 6, 2001 में जनगणना के अनुसार भारत का बाल लिंगानुपात कितना था? तो वो था 1927। कितना था? 1927। क्वेश्चन नंबर 7, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है वो बताना है। तो देखो, भारतीय जनता पार्टी कमल का फूल बिल्कुल सही है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस हाथ का पंजा बिल्कुल सही है, बहुजन समाज पार्टी हाथी ये भी सही है, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी साइकिल ये गलत है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब होगा। आगे बढ़ते हैं। महिला और अल्पसंख्यक समुदायों की उचित भागीदारी सुनिश्चित करना किस प्रकार की चुनौती का उदाहरण है?
तो महिला और अल्पसंख्यक समुदायों की उचित भागीदारी को सुनिश्चित करना ये चुनौती है आपकी लोकतंत्र का विस्तार करने की चुनौती। अगला क्वेश्चन नंबर नौ, साक्षरता दर क्या है? तो साक्षरता दर का मतलब है सात वर्ष या उससे अधिक आयु के लोगों में साक्षर जनसंख्या का अनुपात, यह कहलाता है साक्षरता दर। भारत में करेंसी कौन जारी करता है? तो कौन जारी करता है? Reserve bank of India. बहुराष्ट्रीय कंपनियों का सबसे अधिक लाभ किससे हुआ? किसकी वजह से हुआ? शहरी क्षेत्र के धनी उपभोक्ताओं की वजह से बहुराष्ट्रीय कंपनियों को सबसे अधिक लाभ हुआ है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका बारह, अब सदस्य संख्या बारह, भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब बनाया गया? तो उन्नीस सौ छियासी में। कब बनाया गया? उन्नीस सौ छियासी में। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो, जिसके तहत टोटल छह रिक्त स्थान वाले प्रश्न दिए गए हैं। पहला प्रश्न है, खाली जगह को पंजाब का शेर कहा जाता था। किसको? लाला लाजपत राय को पंजाब का शेर कहा जाता था। दूसरी खाली जगह है, प्रसिद्ध अर्थशास्त्री खाली जगह का मानना था कि भारतीय सोने के निर्यात से वैश्विक आर्थिक सुधार को बढ़ावा मिला है। तो उन प्रसिद्ध अर्थशास्त्री का नाम था, वो था जॉन मेनार्ड कीन्स। क्या नाम था? John Maynard Keynes. खाली जगह तीन है, खाली जगह उद्योग कुटीर उद्योग के रूप में घर पर बुनकरों को रोजगार प्रदान करता था। तो हाथ से बुनी हुई जो उद्योग है, हाथ से बुनाई का जो उद्योग है, वो कुटीर उद्योग के रूप में घर पर बुनकरों को रोजगार प्रदान करता था। प्रश्न संख्या चार, राज्य की पार्टी किसी राज्य की विधानसभाओं के चुनाव में कुल मतों का कम से कम कितना प्रतिशत करती है? कम से कम छह प्रतिशत करती है राज्य की पार्टी। आगे बढ़ते हैं, खाली जगह नंबर पांच, स्वयं सहायता समूहों में बचत और ऋण से संबंधित अधिकतर निर्णय खाली जगह द्वारा लिए जाते हैं। किसके द्वारा? सदस्यों के द्वारा लिए जाते हैं। प्रश्न संख्या छह, खाली जगह को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? 24 दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या तीन, जिसमें कुल बारह अति लघु उत्तरात्मक प्रश्न दिए गए हैं। ठीक है, पहला प्रश्न है आपके सामने कि ब्रिटिश सरकार भारत में अफीम की खेती क्यों करवाती थी? ब्रिटिश सरकार भारत के अंदर अफीम की खेती क्यों करवाती थी, इसका कारण क्या है? तो देखें उत्तर, 1820 के दशक में दशक से चीन को बड़ी मात्रा में अफीम का निर्यात किया जाने लगा था। अतः तब ब्रिटिश सरकार भारत में अफीम की खेती करवाना चाहती थी और उसे चीन को क्या कर देती थी? निर्यात कर देती थी, बेच देती थी। अफीम के निर्यात से जो पैसा मिलता था उसके बदले चीन से चाय और दूसरे पदार्थों का क्या किया जाता था? आयात किया जाता था। ठीक है, इस वजह से जो अंग्रेजी सरकार थी वो भारत के अंदर अफीम का उत्पादन करवाना चाहती थी। अगला प्रश्न संख्या दो, इसी का प्रश्न संख्या तीन का प्रश्न संख्या दो।
वो है नए लोगों की भर्ती करवाने के लिए उद्योगपति प्राय किसको नियुक्त करते थे? तो किसको नियुक्त करते थे? जॉबर को। ठीक है, अगला प्रश्न संख्या तीन, धारावाहिक शब्द की परिभाषा दीजिए। कौन से शब्द की? धारावाहिक पद की परिभाषा। तो ऐसी पद्धति जिसमें कहानी को किस्तों में छापा जाता है और हर किस्त पत्रिका या अखबार के अगले अंक में छपती है, क्या कहलाता है? धारावाहिक कहलाती है। धारावाहिक रेडियो अथवा टीवी पर भी सुनाए और दिखाए जाते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर चार, चार राज्यों के नाम बताएँ जहाँ शुद्ध बोए गए क्षेत्र के 40% से अधिक भाग पर सिंचाई होती है। भारत के ऐसे चार राज्यों के नाम बताने हैं जहाँ पर शुद्ध बोए गए क्षेत्र के 40% से ज्यादा पर क्या होती है? आपकी सिंचाई होती है। तो वो है पंजाब, हरियाणा, तमिलनाडु और उत्तर प्रदेश। अगला प्रश्न है, वाणिज्यिक कृषि का एक लक्षण बताएँ। कौन सी कृषि का? वाणिज्यिक कृषि का एक लक्षण बताना है। तो वाणिज्यिक कृषि का मुख्य लक्षण है आधुनिक निवेशों जैसे अधिक पैदावार देने वाले बीज, रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों के प्रयोग से उच्च पैदावार को प्राप्त करना। यह विशेषता है वाणिज्यिक कृषि की। अगला प्रश्न है, कोलकाता के अंतर्राष्ट्रीय वायु पतन का नाम क्या है? तो उनका नाम है नेताजी सुभाष चंद्र बोस वायु पतन हवाई अड्डा। अगला क्वेश्चन नंबर सात, किन्हीं दो देशों के नाम बताएँ जहाँ लोकतंत्र मजबूत और सफल है। एक है इंग्लैंड और एक है संयुक्त राज्य अमेरिका। अगला, लोकतंत्र ने महिलाओं को उनके आत्मसम्मान की लड़ाई में किस प्रकार सहायता की है? तो लोकतंत्र ने महिलाओं की गरिमा और समानता के लिए महिलाओं की इस लड़ाई को वैद्य और नैतिक छवि प्रदान की है। ठीक है, अगला, विश्व में किन्हीं तीन लोकतांत्रिक देशों के नाम, तो संयुक्त राज्य अमेरिका, भारत और इंग्लैंड। प्रश्न संख्या दस, एक देश के आर्थिक विकास के मापन की सामान्य विधि क्या है? तो वो है आपकी आय। प्रश्न संख्या ग्यारह, ये क्रियाएँ स्वयं वस्तुएँ उत्पादन नहीं करती है, अपितु ये उत्पादन प्रक्रिया में सहायता करती है, वे कौन सी क्रिया है? तो वे जो क्रिया कहलाती है वे कहलाती है आपकी तृतीयक क्षेत्र की क्रिया है। कौन सी क्षेत्र की? तृतीयक क्षेत्र की क्रिया है। अगला है संगठित क्षेत्र का अर्थ बताएँ। संगठित क्षेत्र का आपको क्या बताना है? अर्थ बताना है। तो वह उद्यम स्थान जिनमें नियमित रूप से कार्य होता है और नियमित रूप से वेतन मिलता है, और ये क्षेत्र सरकार के द्वारा पंजीकृत होते हैं और ये सर, इनमें सरकार के नियमों विनियमों का पालन किया जाता है, उन्हें संगठित क्षेत्र कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं खंड ब, जिसके अंतर्गत लघु उत्तरात्मक प्रश्न पूछे गए हैं। प्रश्न संख्या चार, 1815 से लेकर 1914 के दौरान अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक विनिमय केंद्रों के साथ तीन प्रकार के प्रवाहों की व्याख्या कीजिए। 1815 से 1914 के दौरान अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक विनिमय केंद्रों के साथ तीन प्रकार के प्रवाहों की आपको व्याख्या करनी है। तो पहला प्रवाह है वस्तुओं का प्रवाह। सामान्यतः यह वस्त्रों और कपड़ों तक ही सीमित था, किंतु भारत से ग्रेट ब्रिटेन को भेजे जाने वाले कच्चे माल जैसे रेशम, कपास आदि के प्रवाह में भी तेजी देखी गई थी। फिर है पूंजी का प्रवाह। यह ऊपर वर्णित वस्तुओं के प्रवाह में ही सन्निहित था, यानी इसके साथ ही शामिल था। लोगों का प्रवाह, हालाँकि विकसित देशों ने इस पर लोग रखा रखी थी, परंतु किंतु पहले ये गुलामों के व्यापार तथा उसके बाद बंधुआ मजदूरों के रूप में नियमित रूप से बना रहा। तो 1815 से लेकर 1914 के दौरान वस्तुओं का प्रवाह, पूंजी का प्रवाह और लोगों का प्रवाह, ये तीन प्रकार के प्रमुख प्रवाह देखे गए थे। क्वेश्चन नंबर पांच, अठारहवीं शताब्दी में हुए आविष्कारों का उत्पादन प्रक्रिया पर प्रभाव व लाभों का वर्णन। अठारहवीं शताब्दी में जो आविष्कार हुए थे उनका उत्पादन प्रक्रिया पर और लाभ पर क्या प्रभाव पड़ा वो बताना है। तो फिर अठारहवीं शताब्दी में हुए आविष्कारों का उत्पादन प्रक्रिया पर प्रभाव और लाभ निम्नलिखित थे। पहला लाभ था प्रति मजदूर उत्पादन में क्या हुई, वृद्धि हुई। फिर वस्त्र उद्योग में पहले से ज्यादा मजबूत धागों और रेशों का उत्पादन होने लगा। रिचर्ड ओकराइट द्वारा सूती कपड़ा मिल की रूपरेखा बनाने के पश्चात मशीनों को कारखाने में लगाया जा सकता था। फिर कारखानों में सारी प्रक्रियाएं एक ही छत के नीचे और एक मालिक के हाथों में आ गई थी। फिर अब उत्पादन प्रक्रिया पर निगरानी, गुणवत्ता का ध्यान रखना और मजदूरों पर नजर रखना बहुत ही आसानी से संभव हो गया था। तो ये कुछ परिवर्तन हुए थे। आगे प्रश्न संख्या छह, आरक्षित और संरक्षित वनों में अंतर बताना है। कौन से वनों में? आरक्षित और संरक्षित वनों के अंदर आपको अंतर बताना है। तो एक भाग में उन्होंने लिखा है आरक्षित वन और दूसरे भाग में लिखा है संरक्षित वन। तो आरक्षित वन के अंतर्गत मूल्य की बात करें तो आरक्षित वन अधिक मूल्यवान समझे जाते हैं, क्योंकि अधिकतर वनों और वन्य प्राणियों का संरक्षण इनसे संबंधित ही होता है। वही बात करें संरक्षित वन, तो इन वनों की भूमि को निम्नीकरण होने से रोका गया है और अधिक नष्ट होने से बचाने के लिए इनकी सुरक्षा भी की जाती है। फिर बात करें आरक्षित क्षेत्र, तो कुल वन क्षेत्र का आधा भाग आरक्षित वनों के लिए निर्धारित हो गया है। वही कुल वन क्षेत्र का लगभग एक तिहाई भाग संरक्षित वन क्षेत्र घोषित कर दिया गया है। फिर राज्य की बात करें तो आरक्षित वन जम्मू कश्मीर, आंध्र प्रदेश, उत्तराखंड, केरल, तमिलनाडु, पश्चिमी बंगाल और महाराष्ट्र महाराष्ट्र के अंदर पाए जाते हैं। वही बात करें संरक्षित वन, तो ये ज्यादातर बिहार, पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान और उड़ीसा में पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर सात, नदी घाटी परियोजनाओं का भारत में जल शक्ति और सिंचाई सुविधा के विकास में महत्व बताना है। किनका? नदी घाटी परियोजनाओं का।
तो नदी घाटी परियोजनाओं का बहुत बड़ा महत्व है। ये परियोजना कई समस्याओं को क्या करती है? हल करती है। बाढ़ का नियंत्रण करती है, मृदा अपरदन को रोकती है, सिंचाई और पीने के लिए जल उपलब्ध करवाती है, विद्युत उत्पन्न कराती है और कई अन्य सुविधाएँ भी देती है। फिर विद्युत जल से प्राप्त की जाती है, जो कि एक नवीकरणीय संसाधन है। इस प्रमुख बहुउद्देशीय परियोजनाओं के अगर नाम की बात करें तो वो है दामोदर घाटी नदी, दामोदर नदी घाटी परियोजना, भाखड़ा नांगल परियोजना, हीराकुंड बाँध परियोजना, चंबल नदी घाटी परियोजना। इन सभी से जल विद्युत के उत्पादन में बहुत बड़ा योगदान किया है। तो हम कह सकते हैं कि नदी घाटी परियोजनाओं से भारत में जल शक्ति और सिंचाई सुविधा दोनों के ही विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। क्वेश्चन नंबर आठ, शुष्क भूमि कृषि और आर्द्र भूमि कृषि में अंतर बताना है। तो जो शुष्क भूमि कृषि है वह कृषि वह कृषि है जिसमें विशेष प्रकार की फसलें जिनमें आर्द्रता बनी रहती है उगाई जाती है। वही आर्द्र भूमि, आर्द्र कृषि भूमि के अंदर वो कृषि उगाई जाती है जो मुख्यतः वर्षा पर निर्भर करती है। शुष्क कृषि भूमि में यह देश के शुष्क भागों में की जाती है। वही आर्द्र भूमि जो कृषि है वो भारत के उत्तरी पूर्वी भारत में की जाती है। शुष्क भूमि जो कृषि है ये मुख्यतः सिंचाई पर डिपेंड करती है, जबकि जो आर्द्र कृषि भूमि है या जो आर्द्र भूमि कृषि है उनके लिए ज्यादा सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है। शुष्क भूमि कृषि में चना, ज्वार और बाजरा का पैदा की जाती है। वही आर्द्र भूमि कृषि में चावल और जूट, सरसों आदि की आदि की क्या जाती है, आदि का उत्पादन किया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका नौ, भारत में सड़क परिवहन अभी भी रेल परिवहन की अपेक्षा अधिक सुविधाजनक है, तर्क सहित इस कथन का समर्थन करना है कि भारत में जो सड़क परिवहन है वो रेल परिवहन की तुलना में ज्यादा सुविधाजनक क्यों है। तो पहला कारण है सड़कों के लिए रेलवे की अपेक्षा पूंजी निवेश की आवश्यकता क्या होती है, कम होती है, लागत कम आती है। इनका निर्माण बहुत ऊँचे स्थानों या किसी भी स्थान पर आसानी से किया जा सकता है। सड़क परिवहन सुविधाजनक और साधारण व्यक्ति की पहुँच के अंदर होता है और चौबीसों घंटे उपलब्ध होता है। इसकी देखभाल की लागत भी कम आती है और सड़क परिवहन में व्यक्तिगत सेवा प्रदान करने का विशेष गुण होता है। इस वजह से सड़क परिवहन रेलवे परिवहन की तुलना में बेहतर है। अगला प्रश्न संख्या दस, सत्ता के क्षैतिज वितरण से क्या अभिप्राय है? भारत से उदाहरण देकर इसकी व्याख्या कीजिए। सत्ता के क्षैतिज वितरण से क्या मतलब है, उदाहरण देकर बताना है। तो जब शासन के विभिन्न अंग जैसे विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच सत्ता के बंटवारे की व्यवस्था हो, तब इसे सत्ता का क्षैतिज वितरण कहा जाता है।
भारत में राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद कार्यपालिका के रूप में कार्य करते हैं। वैसे ही संसद, विधायिका और सर्वोच्च न्यायालय न्यायपालिका के भाग होते हैं। इनके बीच शक्तियों का विभाजन होता है ताकि कोई भी सत्ता का असीमित उपयोग नहीं कर सके। तीसरा, हर अंग एक दूसरे पर अंकुश रखता है। जैसे भारतीय न्यायपालिका विधायिका और कार्यपालिका के अंगों पर कार्यों पर अंकुश रखती है, विधायिका और कार्यपालिका न्यायपालिका के कार्यों पर अंकुश रखती है। इस प्रकार वे शक्ति को क्या रखते हैं? संतुलित रखते हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह। मैक्सिको ओलंपिक में एफ्रो अमेरिकी धावकों ने अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी का ध्यान खींचने के लिए क्या किया और अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ की क्या प्रतिक्रिया थी? तो अमेरिका के दो एफ्रो अमेरिकी धावक टॉमी स्मिथ और जॉन कार्लोस ने अमेरिकी अश्वेत लोग गरीब हैं, इस बात को जताने के लिए बिना जूते पहने केवल मोजे में अपने मेडल प्राप्त किए। अपने इस प्रतीक से उन्होंने अमेरिका में होने वाले रंग भेद के प्रति अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी का ध्यान खींचने की कोशिश की थी। जब अमेरिका का राष्ट्रगान बज रहा था, तब वे सिर झुकाए और मुट्ठी ताने खड़े हुए थे। काले दस्ताने और बंधी हुई मुट्ठियाँ क्या कर रही थी? अश्वेत शक्ति का प्रतीक थी। और अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ ने दोनों के द्वारा राजनीतिक बयान देने की इस युक्ति को ओलंपिक भावना के विरुद्ध बताते हुए उन्हें दोषी करार दिया और उनके पदक वापस ले लिए गए थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर बारह, दबाव समूह क्या है? ये किस प्रकार राजनीतिक दलों से भिन्न है? स्पष्ट कीजिए। दबाव समूह क्या होते हैं और ये राजनीतिक दलों से अलग कैसे होते हैं? तो लोगों का ऐसा समूह जो सरकार से अपनी मांग मनवाने के लिए परोक्ष रूप से दबाव डालने वाले सशक्त संगठन को बनाते हैं, क्या कहलाते हैं? दबाव समूह कहलाते हैं। इनका सीधा संबंध आंदोलन आदि चलाने के साथ होता है। अब दबाव समूह और राजनीतिक दल में अंतर क्या है? तो दबाव समूह वर्गीय और सामूहिक हित के आधार पर भिन्न भिन्न होते हैं, जबकि राजनीतिक दल निर्वाचन आयोग के मानदंडों के अनुसार क्षेत्रीय या राष्ट्रीय राजनीतिक दल होते हैं। दबाव समूह चुनाव के समय राजनीतिक दलों पर दबाव बनाते हैं, इसके कारण ही जनमत क्या होता है? प्रभावित होता है। राजनीतिक दलों की किशोरावस्था ही क्या है? दबाव समूह है। ठीक है, अगला प्रश्न है, विकास का अर्थ बताएँ और इसके मापदंड लिखो। तो विकास का अर्थ है प्रति व्यक्ति वास्तविक आय में दीर्घकालीन वृद्धि होना। इससे देश के लोगों के भौतिक कल्याण में वृद्धि होती है और जनजीवन में क्या आता है? सुधार आता है। अब इसके प्रमुख मापदंड क्या है? राष्ट्रीय आय में वृद्धि, प्रति व्यक्ति वास्तविक आय में निरंतर वृद्धि होना, भौतिक जीवन गुणवत्ता में सुधार, शिक्षा, जीवन प्रत्याशा तथा प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि। फिर धारणीय विकास अर्थात विकास के साथ भावी पीढ़ी का संरक्षण, फिर मानव विकास सूचकांक में सुधार और स्वतंत्रता के साथ विकास। ये विकास के कुछ मापदंड के साधन हैं।
आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह, भारत में पाई जाने वाली बेरोजगारी के तीन प्रकार बताइए। पहली है प्रचंड बेरोजगारी। प्रचंड बेरोजगारी उस स्थिति में विद्यमान होती है जब एक श्रम की सीमांत भौतिक उत्पादकता क्या होती है, शून्य होती है या कभी-कभी ऋणात्मक होती है। दूसरे शब्दों में प्रचंड बेरोजगारी की स्थिति एक काम करने के लिए जितने श्रमिकों की आवश्यकता है उससे अधिक श्रमिक उस काम में लगे होते हैं और यदि उनमें से कुछ श्रमिक हटा दिए जाए तो कुल उत्पाद में कोई कमी नहीं होगी। भारत के ग्रामीण क्षेत्र में प्रचंड बेरोजगारी की समस्या काफी गंभीर है और भारत में ये बेरोजगारी लगभग 25% से 30% के बीच पाई जाती है। दूसरी है आपकी मौसमी बेरोजगारी। भारत एक कृषि प्रधान देश है। कैसा देश है? कृषि प्रधान, और कृषि एक मौसमी व्यवसाय है। यह बेरोजगारी मौसम में परिवर्तन के फलस्वरूप पैदा होती है। भारत में लगभग एक सौ छियासठ लोग, एक सौ छियासठ लाख लोग मौसमी बेरोजगार हैं। फिर है औद्योगिक बेरोजगारी। तो भारत में औद्योगिक बेरोजगारी के उत्पन्न होने के कई कारण हैं। पहला कारण है उत्पादन में पूंजी प्रधान तकनीक को, पहला कारण है उद्योगों के अंदर पूंजी प्रधान तकनीकी को नहीं अपनाना, ठीक है। दूसरा कारण है गांव के लोगों को शहर में नौकरी करने आना। गांव के लोगों के शहर में आने के कारण औद्योगिक शहरों में श्रमिकों की संख्या बढ़ गई है, परंतु भारत में अभी इतने उद्योग स्थापित नहीं हुए हैं कि बढ़ती हुई श्रम शक्ति को अपने में खपा सके। तो ये तीन प्रकार की बेरोजगारी पाई जाती है, प्रचंड बेरोजगारी, मौसमी बेरोजगारी और औद्योगिक बेरोजगारी। क्वेश्चन नंबर पंद्रह दिया हुआ है, सस्ता और सामर्थ्य के अनुकूल कर्ज ग्रामीण और शहरी दोनों ही क्षेत्रों में गरीब परिवारों के लिए अति आवश्यक है। इस कथन के संदर्भ में इससे जुड़े सामाजिक और आर्थिक मूल्यों की व्याख्या करनी है। तो सस्ता और सामर्थ्य के अनुकूल जो कर्ज है, जो लोन है, वो ग्रामीण और शहरी दोनों ही क्षेत्रों के गरीबों के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। इसकी आपको व्याख्या करनी है। तो भारत एक विकासशील देश है। देश के स्तर को अधिक खुशहाल बनाने के लिए यह आवश्यक है कि यहाँ बेरोजगारी को समाप्त किया जाए और गरीबी दूर की जाए। इस समस्या को हल करने हेतु गरीबी तथा बेरोजगारों को छोटे रोजगार लगाने की सलाह दी जानी चाहिए तथा उन्हें सस्ता और सामर्थ्य के अनुकूल कर्ज दिलाया जाना चाहिए। ग्रामीण क्षेत्रों में छोटे किसानों को तथा शहरी क्षेत्रों में बेरोजगार गरीब लोगों को उचित एवं सामर्थ्य के अनुसार कम ब्याज पर ऋण उपलब्ध करवाना चाहिए। ग्रामीण छोटे किसानों तथा शहरी गरीब क्षेत्र के लोगों को रोजगार आदि के लिए सस्ती ब्याज दर पर बैंक तथा सहकारी समितियां ऋण देती है। किसान कृषि की आवश्यक वस्तुओं, खाद, बीज, कीटनाशी आदि को खरीद कर उपज को बढ़ाकर अपना जीवन स्तर बढ़ा सकते हैं। शहरों में लोग छोटे उद्योग लगाकर अपना जीवन स्तर को ऊंचा करते हैं। इससे देश की गरीबी और बेरोजगारी की समस्या का निदान सरलता से हो जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर सोलह, भारत में उपभोक्ताओं की सुरक्षा के लिए नियम और विनियमों की आवश्यकता होती है, इस कथन को न्यायोचित ठहराइए। भारत में उपभोक्ताओं की सुरक्षा के लिए नियम और विनियमों की आवश्यकता होती है, इस कथन को आपको न्याय उचित बताना है। तो भारत में उपभोक्ताओं के हितों की सुरक्षा के लिए नियमों और विनियमों की आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि व्यापारी, निर्माता, महाजन अपने अपने प्रकार से उपभोक्ताओं का क्या करते हैं, शोषण करते हैं। इसे निम्नलिखित उदाहरणों के द्वारा तर्क सहित समझा जा सकता है। पहला तर्क है, महाजन या ऋणदाता कर्जदार व्यक्ति को अपना उत्पादन कम मूल्य पर बेचने के लिए विवश करते हैं। जैसे एक व्यक्ति भैंस खरीदने के लिए धन महाजन से उधार पर लेता है, महाजन उससे बाजार से कम कीमत पर शुद्ध दूध और मात्रा में अधिक की क्या करता है, मांग करता है। अगला तर्क है, असंगठित क्षेत्र में नियोक्ता मजदूर को कम वेतन या मजदूरी पर अधिक घंटे काम करने के लिए विवश करता है। यह उसके स्वास्थ्य के लिए भी हानिकारक सिद्ध होता है। बाजार में उपभोक्ताओं का शोषण किया जाता है और बाजार में बाजार में दुकानदार उपभोक्ताओं को कम तोल कर मिलावटी सामान को बेचकर अधिक मूल्य में वस्तु को बेचकर उसका शोषण करता है। कभी-कभी दुकानदार मांग की अधिकता को देखते हुए वस्तुओं का भंडारण करके वस्तु के बाजार में अस्थायी आपूर्ति में कमी दर्शाते हैं, जिससे उपभोक्ताओं से वो अधिक मूल्य क्या करते हैं, वसूल करते हैं। तो इस तरह उपभोक्ताओं का कई अलग-अलग तरीकों से शोषण किया जाता है। अतः उपभोक्ताओं को शोषण से बता, बचाने हेतु नियमों और विनियमों का होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। आगे बढ़ते हैं खंड स, दीर्घ उत्तरात्मक प्रश्न। प्रश्न संख्या सत्रह, बिस्मार्क और कावूर के आदर्शों और तरीकों की तुलना करनी है। तो लक्ष्य एक, रास्ते अलग-अलग। कावूर और बिस्मार्क दोनों ही अपने समय के सफल कूटनीतिज्ञ थे। दोनों का लक्ष्य अपने देश का एकीकरण था। दोनों का शत्रु ऑस्ट्रिया देश था, लेकिन दोनों की नीतियां अलग-अलग थी। कावूर का विचार था कि बिना विदेशी सहायता के इटली का एकीकरण संभव नहीं है, जबकि बिस्मार्क विदेशी सहायता में विश्वास नहीं रखता था। वह लोहे और रक्त की नीति में विश्वास रखता था। दूसरा था अलग-अलग नीतियां। कावूर की नीति जनमत संग्रह और जनादेश के आधार पर कार्यक्रम को आगे बढ़ाने की थी। वही बिस्मार्क सैन्य आक्रमण से एकीकरण करने में विश्वास रखता था। तीसरा अंतर था स्थान भक्ति। कावूर ने सार्डिनिया और पीडमांट का विलय इटली में कर दिया, जबकि सार्डिनिया का प्रधानमंत्री था, जबकि वो खुद सार्डिनिया का प्रधानमंत्री था। वही बिस्मार्क ने परसा का जर्मनी के अंदर विलय नहीं किया था। अगला अंतर था अंतिम परिणाम के आधार पर। जर्मनी में बिस्मार्क के पश्चात कई संघर्षों का दौर चला, जिसमें जन धन की अपार क्षति हुई, लेकिन कावूर के द्वारा प्रतिष्ठित इटली अभी तक शांतिपूर्ण साम्राज्य में ही स्थित है। तो ये दोनों के अंदर अंतर था। आगे प्रश्न संख्या अठारह, भू संरक्षण के किन्हीं तीन उपायों का सुझाव दें। भू संरक्षण के किन्हीं तीन सुझाव। तो पहला है फसलों की अदला बदली।
यदि एक ही खेत में एक वर्ष एक ही फ़सल उगाई जाए तो भूमि में से कुछ तत्व समाप्त हो जाएँगे और वह धीरे धीरे अनुपजाऊ बन जाएगी। फ़सलों की अदला बदली से इस प्रकार के अपरदन को रोका जा सकता है। दूसरा, स्थायी कृषि। आदिवासी लोगों को स्थायी कृषि करने के लिए प्रेरित करके स्थानांतरित कृषि को कम किया जा सकता है। फिर सीढ़ीदार तथा समोच्च जुताई। पहाड़ी ढलानों पर सीढ़ीदार तथा समोसे जुताई द्वारा मृदा संरक्षण का प्रभावशाली तथा सबसे पुराना तरीका है। पहाड़ी ढलानों को काटकर कई चौड़ी सीढ़ियाँ सीढ़ियाँ बना दी जाती है और ढाल वाली भूमि पर समोच्च रेखाएँ बना दी जाती है, जिससे मृदा अपरदन में कमी होती है। फिर रक्षक मेखला तथा पट्टी कृषि। बड़े खेतों को पट्टियों में बांटा जाता है, फ़सलों के बीच में घास की पट्टियाँ उगाई जाती है। ये पवनों द्वारा जनित बल को क्या कर देती है? कमज़ोर कर देती है। इस तरीके को पट्टी कृषि कहते हैं। खेतों, पेड़ों को कतारों में लगाकर रक्षक मेखला बनाना भी पवनों की गति को कम करता है। इन रक्षक पट्टियों का पश्चिमी भारत में रेत के टीलों के स्थायीकरण में महत्वपूर्ण योगदान रहा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, सॉरी उन्नीस। दिया हुआ है, जाति व्यवस्था के पुराने स्वरूप में बदलाव लाने वाले किन्हीं तीन कारकों को स्पष्ट करें। जाति व्यवस्था के जो पुराने स्वरूप हैं उनमें बदलाव लाने वाले तीन कारकों को आपको स्पष्ट करना है। पहला कारक है, विभिन्न सामाजिक सुधारकों द्वारा किए गए प्रयासों ने आधुनिक भारत में जाति और जाति व्यवस्था के प्रभाव को बहुत हद तक कम कर दिया है। इन समाज सुधारकों में महात्मा फूले, रामास्वामी नायकर, बी आर अंबेडकर, महात्मा गांधी और अन्य कई शामिल हैं। वे सभी मिलकर जाति विहीन समाज की स्थापना के लिए ही लड़े थे। फिर दूसरा, शहरीकरण, व्यावसायिक गतिशीलता, गांवों में जमींदारों की कमज़ोर स्थिति जैसे विभिन्न सामाजिक आर्थिक परिवर्तनों के परिणाम स्वरूप जाति व्यवस्था में व्यापक बदलाव आया है। अगला, साक्षरता में वृद्धि, शिक्षा के विस्तार के कारण जाति वंशानुक्रम की पुरानी धारणा विशेषकर शहरी क्षेत्र में अब धीरे धीरे जाति व्यवस्था समाप्त हो रही है। जाति व्यवस्था और जाति आधारित व्यवहारों को समाप्त करने के उद्देश्य से संविधान में उचित प्रावधान किए गए हैं। हमारा संविधान जाति आधारित भेदभाव को रोकता है और जाति व्यवस्था से पीड़ित वर्ग को ऊपर उठाने के लिए नीतियों को निर्धारण करता है। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि जाति व्यवस्था के पुराने स्वरूप में बदलाव लाने के लिए सरकार के द्वारा, हमारे महत्वपूर्ण व्यक्तियों के द्वारा समय समय पर अलग अलग प्रयास किए गए हैं और उनमें सफलता भी प्राप्त हुई है। अगला, आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 20। वैश्वीकरण ने भारत को किस प्रकार लाभान्वित किया है? तीन उदाहरणों सहित स्पष्ट कीजिए। वैश्वीकरण ने भारत को किस तरह लाभान्वित किया है, तीन उदाहरणों सहित बताना है। तो वैश्वीकरण का अर्थ है विश्व के सभी राष्ट्रों ने उन नियमों का निर्माण कर नियमित एवं कार्यान्वित किया जिनके अंतर्गत सभी राष्ट्र अपने उत्पादकों को अपने उत्पादों को बिना किसी आदेश एवं आज्ञा के अन्य राष्ट्रों में निवेशित कर सके। किसी भी राष्ट्र को अन्य देशों में सामान का आयात एवं अन्य देशों को निर्यात करने की अनुमति की आवश्यकता नहीं है। इसे ही कहते हैं वैश्वीकरण।
वैश्वीकरण से राष्ट्र को अपनी पूंजी का निवेश अन्य देशों में करने का प्रावधान है। इसके अंतर्गत भारत में विदेशी निवेश की सीमा 40 प्रतिशत से बढ़ाकर इक्यावन प्रतिशत कर दी गई है। दूसरा, आर्थिक सुधारों में अपनाई जाने वाली वैश्वीकरण की नीति के अंतर्गत सरकार ने जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में रुपए का औसतन अवमूल्यन कितना कर दिया? 20 परसेंट कर दिया। तीसरा, भारतीय अर्थव्यवस्था को अधिक विस्तृत करने हेतु विदेशी निवेश एवं आधुनिक तकनीक के प्रयोग को प्रोत्साहन दिया गया है। ठीक है, तो इस तरह वैश्वीकरण ने भारत को क्या किया है? लाभान्वित किया है। आगे बढ़ते हैं खंड द, निबंधात्मक प्रश्न, प्रश्न संख्या 21, सविनय अवज्ञा आंदोलन असहयोग आंदोलन से किस प्रकार भिन्न था, व्याख्या कीजिए। सविनय अवज्ञा आंदोलन असहयोग आंदोलन से अलग कैसे था, भिन्न कैसे था, आपको बताना है। तो असहयोग आंदोलन 1920 से 1922 तक चला, जबकि सविनय अवज्ञा आंदोलन उन्नीस सौ उनतीस से 1934 तक चला। दोनों आंदोलन के शुरू होने के हालात और कारण कुछ आपस में क्या थे, भिन्न थे। असहयोग आंदोलन मार्शल लॉ और जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरुद्ध फैले रोष का परिणाम था, जब भारतीयों पर अत्याचार किए जा रहे थे और उन्हें गोली का निशाना बनाया जा रहा था। वहीं सविनय अवज्ञा आंदोलन के शुरू होने का मुख्य कारण था लाला लाजपत राय की मृत्यु, जो अंधाधुंध लाठीचार्ज के कारण लाहौर में हुई थी। हाँ, दोनों घटनाएं पंजाब से ही संबंधित थी, दोनों के शुरू होने के पीछे वजह अलग-अलग थी। फिर असहयोग आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? स्वराज्य था, अर्थात आंतरिक मामलों में स्वतंत्रता। परंतु सविनय अवज्ञा आंदोलन का मुख्य उद्देश्य था पूर्ण स्वतंत्रता। ठीक है, चौथा अंतर था सविनय अवज्ञा आंदोलन अपने विस्तार में असहयोग आंदोलन से कहीं ज्यादा व्यापक था। असहयोग आंदोलन जन आंदोलन का प्रारंभ था, जबकि सविनय अवज्ञा आंदोलन एक विशाल क्या था, अपने आप में जन आंदोलन था। फिर प्रश्न संख्या पांच, सॉरी अंतर पांच, कुछ विद्वानों की ऐसी सोच थी कि असहयोग आंदोलन को महात्मा गांधी ने 1922 में ही स्वयं वापस लिया था, जबकि सविनय अवज्ञा आंदोलन धीरे धीरे 1934 में अपने आप क्या हो गया, समाप्त हो गया। परंतु निसंदेह दोनों ही आंदोलन भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के क्या थे, महत्वपूर्ण पड़ाव थे, जिन्होंने भारत की आजादी के अंदर एक महत्वपूर्ण रोल अदा किया था। अथवा में है 19वीं शताब्दी के अंत तक भारत में लोगों को संगठित करने में आई विभिन्न समस्याओं का उल्लेख। तो पहली समस्या थी दलित वर्गों की समस्याएं। कांग्रेस ने लंबे समय तक दलितों पर ध्यान नहीं दिया, क्योंकि कांग्रेस रूढ़िवादी संवर्ण हिंदू सनातन पंथियों से डरी हुई थी। डॉक्टर अंबेडकर ने 1930 में दलितों को दलित वर्ग एसोसिएशन में संगठित किया और दलितों के लिए अलग निर्वाचन क्षेत्रों के सवाल पर दूसरे गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी जी के साथ उनका काफी विवाद भी हुआ था। तो पहली समस्या थी दलित वर्गों की समस्या। दूसरी समस्या थी हिंदू मुसलमानों के बीच बढ़ता हुआ फैसला।
1920 के दशक में मध्य से कांग्रेस, हिंदू महासभा जैसे हिंदू धार्मिक राष्ट्रवादी संगठनों के काफ़ी करीब दिखने लगी थी। जैसे जैसे हिंदू मुसलमानों के बीच संबंध खराब होते गए, दोनों समुदाय उग्र धार्मिक जुलूस निकालने लगे। इससे कई शहरों में हिंदू मुस्लिम सांप्रदायिक टकराव और दंगे हुए। हर दंगे के साथ दोनों समुदायों के बीच फासला बढ़ता गया। ठीक है, अगला, पृथक निर्वाचिका तथा दो राष्ट्र का सिद्धांत। मुस्लिम लीग के नेता मोहम्मद अली जिन्ना ने मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचिका की मांग की। उनको डर था कि हिंदू बहुसंख्या के वर्चस्व की स्थिति में अल्पसंख्यकों की संस्कृति और पहचान खो जाएगी। अनेक प्रमुख मुस्लिम नेताओं जैसे मोहम्मद इकबाल ने पृथक निर्वाचिका की ज़रूरत पर ज़ोर दिया। उन्होंने भी दो राष्ट्रों के सिद्धांत का प्रस्ताव रखा, जिसके अंतर्गत ये मान लिया गया कि दोनों समुदाय विभिन्न राष्ट्रों से संबंध रखते हैं। ठीक है तो ये कुछ चुनौतियाँ थी। प्रश्न संख्या 22 भारत में संघात्मक राष्ट्र होने के तथ्य को सुस्पष्ट करने वाली विशेषताओं पर प्रकाश, यानी वो कौन सी बातें हैं जिससे सिद्ध होता है कि भारत एक संघात्मक राष्ट्र है। तो पहली विशेषता है, भारत सरकार दो स्तरों पर है। तो भारत सरकार दो स्तरों, केंद्र और राज्य स्तर पर कार्य करती है। केंद्र सरकार भारतीय संघ का प्रतिनिधित्व करती है, बाद में पंचायतों और नगर पालिका के रूप में संघात्मक शासन का तीसरा स्तर भी जोड़ा गया है। किसी भी संघात्मक व्यवस्था की तरह अपने या भी तीनों स्तर की शासन व्यवस्थाओं के अपने अलग अलग अधिकार क्षेत्र है। दूसरा पॉइंट, भारत में एक विस्तृत तथा लिखित संविधान है जो केंद्र और राज्य सरकारों के मध्य शक्तियों का विभाजन करता है। सामान्य परिस्थितियों में दोनों सरकारें अपने अपने क्षेत्रों में कार्य करती है। तीसरी विशेषता है, विभिन्न स्तरों की सरकारों के अधिकार क्षेत्र संविधान में स्पष्ट रूप से वर्णित है। इसीलिए संविधान सरकार के हर स्तर के अस्तित्व और प्राधिकार की गारंटी और क्या देता है, सुरक्षा देता है। चौथा, संविधान के मौलिक प्रावधानों को किसी एक स्तर की सरकार अकेले नहीं बदल सकती। ऐसा बदलाव दोनों स्तर की सरकारों की सहमति से ही लाया जा सकता है। पांचवी विशेषता, सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालयों को संविधान और विभिन्न स्तर की सरकारों के अधिकारों की व्याख्या करने का पूरा पूरा अधिकार है। विभिन्न स्तर की सरकारों के बीच अधिकारों के विवाद की स्थिति में सर्वोच्च न्यायालय निर्णायक की भूमिका निभाता है। अगली विशेषता है, वित्तीय स्वायत्तता निश्चित करने के लिए विभिन्न स्तरों की सरकारों के लिए राजस्व के अलग अलग स्रोत निर्धारित है। सातवीं विशेषता, भारतीय संविधान में स्पष्ट रूप से केंद्र और राज्य सरकारों के बीच विधेय अधिकारों को तीन सूचियों, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची के अंदर बांटा गया है। तो ये कुछ प्रमुख विशेषता है जिससे सिद्ध होता है कि भारत के अंदर संघात्मक शासन व्यवस्था मौजूद है। ठीक है, अथवा में दिया हुआ है कि साथ रहकर संघीय व्यवस्था अपनी संगठक इकाइयों को समान अधिकार नहीं देती है। भारत के संदर्भ में इस कथन की उदाहरणों की मदद से व्याख्या कीजिए कि साथ रहकर जो संघीय व्यवस्था है वो अपनी जो संगठक इकाई है उन इकाइयों को समान अधिकार नहीं देती है। भारत के संदर्भ में इस कथन को उदाहरण सही समझाना है। तो यह कथन बिल्कुल सही है कि साथ रहकर संघीय व्यवस्था अपनी संगठक इकाइयों को समान अधिकार नहीं देती है।
प्राय संघीय व्यवस्थाओं में राज्यों की तुलना में केंद्र सरकार अधिक शक्तिशाली होती है। अक्सर इस व्यवस्था में विभिन्न राज्यों को समान अधिकार दिए जाते हैं, परंतु विशेष स्थिति में किसी किसी प्रांत को विशेष अधिकार भी दिए जाते हैं, जैसा कि भारत में केंद्र और राज्यों के मध्य शक्तियों के विभाजन से प्रमाणित होता है। भारत में शक्तियों का विभाजन निम्न प्रकार से है। दो स्तरीय शासन व्यवस्था। तो भारत में द्विस्तरीय शासन व्यवस्था केंद्रीय सरकार और राज्य स्तर, राज्य सरकार की स्थापना की गई है। संविधान के अनुसार केंद्र सरकार सारे देश का प्रतिनिधित्व करती है। उन्नीस में तीसरे स्तर पंचायती राज की व्यवस्था भी की गई है। फिर शक्तियों का विभाजन। तो केंद्र और राज्यों में विधायी शक्तियों का विभाजन तीन सूचियों के माध्यम से किया गया है। ये सूची है संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। और अवशिष्ट विषय जो किसी भी सूची में शामिल नहीं है, उन पर नियम बनाने का अधिकार किसको है? केंद्र सरकार को है। फिर कुछ राज्यों को विशेष दर्जा प्राप्त होना। बड़ी संघीय इकाइयों में सभी राज्यों और इकाइयों को समान अधिकार नहीं मिलते हैं। भारत में कुछ राज्य जैसे जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा दिया गया है। जम्मू कश्मीर का अपना स्वयं का संविधान है और भारतीय संविधान के कई प्रावधान वहां पर लागू नहीं होते हैं। कई इकाइयों जैसे केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली को भी कम अधिकार प्राप्त हैं। चौथा, संविधान में संशोधन या केंद्र व राज्यों में सत्ता के बंटवारे के बंटवारे में परिवर्तन करना काफी कठिन है। संविधान के बुनियादी ढांचे में परिवर्तन या संशोधन के लिए संसद के दो तिहाई बहुमत की स्वीकृति के बाद ही आधे राज्यों की विधानसभाओं की स्वीकृति भी आवश्यक है। संसद अकेले इसमें कुछ भी परिवर्तन नहीं कर सकती है। फिर स्वतंत्र न्यायपालिका की भूमिका। तो सर्वोच्च न्यायालय के रूप में न्यायपालिका संविधान के प्रावधानों और कानूनों को लागू करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। न्यायपालिका संविधान की रक्षक है और केंद्र और राज्य में विवादों का निर्णय करती है। संविधान के विरुद्ध कानूनों को अवैध घोषित भी करती है। छठी विशेषता, पंचायतें ग्राम सभा की देखरेख में काम करती है। ग्राम के सभी मतदाता ग्राम सभा के सदस्य होते हैं। ग्राम सभा ग्राम पंचायत का बजट पास करती है और ग्राम पंचायत के कार्य की समीक्षा करती है। साल में कम से कम दो या तीन बार इसकी बैठक भी होती है। तो इस तरह इन प्रावधानों के जरिए हम कह सकते हैं कि जो संघीय व्यवस्था है उसमें जो सभी संगठित इकाई है उन सभी को समान अधिकार प्राप्त नहीं होते हैं। अगला है प्रश्न संख्या तेईस। आपको मानचित्र के अंदर निम्नलिखित स्थान दर्शाने हैं। सबसे पहला है रावत भाटा। रावत भाटा कहाँ पर है? राजस्थान में। कहाँ पर है? राजस्थान में। नरोरा कहाँ पर है? यूपी उत्तर प्रदेश में। रिहंद कहाँ है? यूपी के अंदर। इंदौर कहाँ है? एमपी के अंदर। ठीक है। बालाघाट कहाँ पर है? बालाघाट है एमपी में। चित्रदुर्ग कहाँ है? यूपी में। पारादीप कहाँ है? उड़ीसा में। और मयूरभंज कहाँ पर है? उड़ीसा में। तो ये आपको मैप के अंदर बताने हैं। रावत भाटा राजस्थान के अंदर है आपका रावत भाटा। ठीक है, ये रावत भाटा है राजस्थान के अंदर। फिर आपका नरोरा, नरोरा कहाँ पर है? यूपी में।
फिर इंदौर, इंदौर कहाँ पर है? एमपी में, इंदौर एमपी में है। फिर रिहंद कहाँ है? यूपी में। और कौन है यूपी में? चित्रदुर्ग। ये तीन स्थान यूपी में है। बालाघाट कहाँ है? बालाघाट भी एमपी में है। फिर पारादीप और मयूरभंज, ये कहाँ पर है? ये आपके उड़ीसा में है, पारादीप और आपका इधर है मयूरभंज। ठीक है, तो ये था दोस्तों आपके सामाजिक विज्ञान का पेपर। उम्मीद करता हूँ इस पेपर में हमने जितने भी प्रश्न डिस्कस किए हैं उनमें से कई सारे प्रश्न आपकी बोर्ड परीक्षा के पेपर में आपको देखने को मिलेंगे। उपयोग उम्मीद करता हूँ ये मॉडल पेपर आपके लिए उपयोगी साबित होगा। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।